तो कुछ लीक्स निकल कर आ रही है कि मतलब आपको 8 मार्च कुछ ही हफ्तों के बाद ही शायद iphone का नया फ़ोन देखने को मिले। iphone 14 नहीं, शायद iPhone SE 3 वगैरह। और एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं मैं आपको, ये फ़ोन भी 5G होने वाला है। 2020 में आने वाला iPhone SE, इसमें कुछ कम चीज़ें थी, इसलिए इसकी सक्सेस को और बढ़ाने के लिए और अपडेट करने के लिए इस फ़ोन को इसमें बहुत से इंटरेस्टिंग features डाले गए हैं, जिनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो उनको पता लगाने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना और एक काम आप समझ ही गए होंगे तो सब्सक्राइब कर ही दो, तुम्हारे पैसे थोड़ी लगते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि 8 मार्च को क्या है। तो Apple का इवेंट होगा जिसमें iPhone SE 3 लॉन्च होगा और साथ ही इसमें लीक्स आ रही है, कंफर्म नहीं है, शायद हो भी या ना भी। iPad Air का भी नया वर्जन लॉन्च होने वाला है। इनमें से एज यूजुअल अपग्रेडेड specs होगी और एक्स्ट्रा features भी देखने को मिलेंगे। अभी सिर्फ टॉपिक की बात करते हैं हम कि iPhone SE 3 की। आपको शायद मल्टीपल फ़ोन्स देखने को मिले इस बार, क्योंकि Apple को पता है लोग महंगा फ़ोन वो अफोर्ड नहीं कर पाते, इसलिए वो एंड्रॉयड पर शिफ्ट हो जाते हैं और iphone को कम ही लेते हैं। उनका फर्स्ट प्रायोरिटी तो iphone ही होती है, लेकिन अफोर्डेबल ना होने की वजह से वो उसे ले नहीं पाते। अब एक एंट्री लेवल स्मार्टफोन बनाने के लिए Apple कोशिश कर रही है और अब 5G एक ट्रेंड सा बन गया है इंडिया में, अभी आया भी नहीं है पर उस पर हमने वीडियो बनाई है, कब आएगा और कैसे आएगा देख लेना। फिर भी लोग 5G upgrade कर रहे हैं अभी भी, क्योंकि 5G आया भी नहीं, और इसलिए iphone साथ में 5G और एक एंट्री लेवल सेगमेंट में धमाकेदार चीज़ें होने वाली है। अब लगभग 15 से 20 हज़ार के जितने भी फ़ोन्स हैं उनमें 5G मिलता है, तो आगे चीप फ़ोन्स में भी आपको मिलने लगेगा जब चीज़ें नॉर्मल होगी। अभी हाई से इतना प्राइस हो गया है, अब एक सस्ता iphone मिलेगा तो लोग इसी पर अपग्रेड करने की सोचेंगे ज़्यादातर। आप सभी जानते ही होंगे मेनली यहाँ पर आपको हार्डवेयर और चिपसेट में ही चेंज मिलने वाला है। फास्टेस्ट चिपसेट A15 bionic मिलेगा जो iphone 13 में मिला था और कंपेटेबल और एक हैंडी फ़ोन है ये। अब इंडियन मार्केट ये फ़ोन तभी सर्वाइव कर पाएगा जब इसकी प्राइस अराउंड 35K के आसपास आ जाएगी। जिनको एक iphone लेना है और अफोर्डेबल ना होने के कारण अगर वो रुक जाते हैं तो अब वो आराम से बाई कर पाएंगे इसको। अब पिछले iphone से ही बात करें तो लॉन्च तो हाई प्राइस पर हुआ था, लेकिन एक टाइम के बाद प्राइस घट गया था और वैसे ही घटता चला गया। स्टार्टिंग में इतनी सेल नहीं हुई, लेकिन प्राइस कम होने के बाद सेल्स हुई तो इतने स्टॉक ख़त्म होते चले गए इसके कि कभी-कभी तो लोगों को मिलना भी बंद हो गया था। तो इसी सक्सेस को देखते हुए iphone ने इसका अपग्रेडेड वर्जन लाने की सोची है। अब ये बातें iphone को समझनी चाहिए। अब ब्रांड 5G और सस्ता फ़ोन होगा तो एक अच्छा कंपेटिटर बन सकता है मार्केट में। अब डिज़ाइन एंड लुक की बात करें तो वही एस ई टू जैसा ही होने वाला है और टच आईडी इसमें भी आपको मिलेगी। सिंगल या शायद डबल कैमरा देखने को मिले, सेल्फी में वही सात मेगापिक्सल का कैमरा आपको मिलेगा और सबसे मेन इस वाले iphone में आपको चार्जर नहीं मिलेगा। अब छोटा फ़ोन है तो बैटरी उतनी ही मिलेगी, लेकिन ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट की मदद से बैटरी बैकअप आपको अच्छा मिलने वाला है। शायद एक नया आईओएस वर्जन आपको देखने को मिले इसके साथ। ये iPhone SE 3 को नेक्स्ट लेवल ले जाने वाली बात है। अब आईपैड की बात कर लेते हैं थोड़ी बहुत, जिसका मुझे इतना पता नहीं है, लेकिन लीक्स कुछ कुछ आ रही हैं। वहीं A fifteen bionic chipset five G जो पहले बेटर डिवाइस था और थोड़ा यूज़र एक्सपीरियंस बेहतर मिल सकता है शायद। आईपैड आपको बता दें कि इसमें बहुत सारे होते हैं, मतलब आईपैड, फिर आईपैड मिनी, फिर एयर और फिर प्रो वर्जन भी। इन चीज़ों को चार चीज़ बना के बेच दिया जाता है एक को। शायद एम टू चिप इवेंट में अनाउंस किया जाए। अब मुझे इनमें से पर्सनली iPhone SE 3 एक वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन लगा, अगर अंडर फोर्टी के ये आता है तो। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या आप iphone पर अपग्रेड करना चाहोगे या iphone 14 पर। उस पर अगर वीडियो चाहते हो तो कमेंट करके मुझे बताओ। शॉकिंग features हैं iphone 14 के भी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय।